तो physics class 12 boards 2024 का पूरा का पूरा जो न्यू सिलेबस है आपको इस वीडियो में देखने को मिलेगा। और ना ही सिर्फ सिलेबस बल्कि इस वीडियो में हम लोग आपको बता रहे होंगे Chapterwise Weightage कि किस चैप्टर से कितने मार्क्स का क्वेश्चन आपको एग्जाम में देखने को मिल रहा होगा। इस वीडियो को पूरा देखना, हम इसको शॉर्ट एंड सिंपल बनाने की कोशिश करेंगे और अपने सारे दोस्तों में शेयर करना। Same video for chemistry, maths and combined आपको मिल जाएगी चैनल पे, वीडियो सेक्शन में जाके देख सकते हो, नहीं तो मैं कोशिश करूंगा कि सारे लिंक्स आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दिए जाएं। लेकिन वीडियो में आगे जाने से पहले मैं आप सभी को बताना चाहता हूं कि फिजिक्स एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसमें आप लोगों का कंसंट्रेशन बहुत रिक्वायर्ड है और इसमें थ्योरेटिकली आपको कंसेप्चुअली बहुत कुछ चीजें पढ़नी होती है और उसको ग्रैस्प करना होता है। बट फिर भी ऐसा होता है हर साल की काफी बच्चों का फिजिक्स में कंपार्ट लग जाता है क्योंकि वो सिर्फ और सिर्फ थ्योरी के अराउंड रिवॉल्व कर जाते हैं और उन्हें लगता है कि वो आंसर कर लेंगे। आंसर करने के लिए सबसे ज्यादा जरूरी होता है क्वेश्चन का प्रैक्टिस करना, और अगर आपको फिजिक्स में एक्चुअली ऐसे क्वेश्चन का प्रैक्टिस करना है जिसके थ्रू आप अपने बोर्ड्स में गारंटेड 70 आउट ऑफ 70 स्कोर कर पाओ, तो आपको जरूरत है एक ऐसे बुक की जिसमें सारे के सारे क्वेश्चंस अवेलेबल हो और वो सारे रिलेटेड क्वेश्चन जो इस साल आने के सबसे ज्यादा चांसेस है और पिछले सारे सालों में लगभग लगभग 60 टू 70% क्वेश्चन इस बुक से उठ के आए हैं एग्जाम्स में। मैं आपको बता दूं इस बुक का नाम है question bank of physics by Edukart. ये जो बुक है यार, ये सिर्फ एक नॉर्मल सा क्वेश्चन बैंक नहीं है जैसे बाकी ब्रांड्स के होते हैं। इस बुक्स में आपको मिलता है 1000 से भी ज्यादा क्वेश्चन, रिपीट कर रहा हूं, 1000 से भी ज्यादा क्वेश्चन, और ना ही सिर्फ क्वेश्चंस बल्कि इसमें आपको हर टॉपिक के नोट्स मिलेंगे। मतलब आप लोगों को यार नोट्स के लिए उतना ज्यादा झंझट लेने की जरूरत नहीं है, आपके बुक का सबसे सिंप्लीफाइड नोट्स इस बुक में आपको देखने को मिलेगा। क्वेश्चंस मिलेंगे, लास्ट जितने भी साल के आपको पास्ट 10 ईयर के क्वेश्चन है जो एग्जाम में आए हैं वो सारे के सारे इसमें दिए गए हैं। और आपको एग्जाम्पलर भी खरीदने की जरूरत नहीं है क्योंकि इस बुक में सारे के सारे एग्जाम्पलर और दीक्षा के सारे क्वेश्चन इसमें अवेलेबल है। साथ ही में इसमें सिर्फ क्वेश्चन नहीं है बल्कि इसमें उसके डिटेल्ड एक्सप्लेनेशन भी और हर तरह के क्वेश्चन जैसे केस बेस्ड, असर्शन रीजन, सारे तरह के क्वेश्चन इसमें ऑलरेडी अवेलेबल है विथ कॉशन पॉइंट्स। तो अगर आपको अपनी सेल्फ प्रिपरेशन के साथ फिजिक्स में 70 आउट ऑफ 74 ना है तो ये बुक आपके लिए मच नीडेड है। और ये जो क्वेश्चन बैंक है एडुकार्ट का, ये आपको काफी कम और रीजनेबल रेट में मिल जाएगा। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, फटाफट जाके ऑर्डर कर लो, अभी बेस्ट ऑफर्स चल रहे हैं। ठीक है ना, अब आपके स्क्रीन पे हम लोग आपसे शेयर करने वाले हैं फिजिक्स का सिलेबस। देखो यार, फिजिक्स का जो अपना सिलेबस है 2023 से 24 बोर्ड्स का, ये वाला सिलेबस आप लोगों को जो है हम लोग टेलीग्राम पे भी अपलोड कर देंगे, आप हमारी वेबसाइट से भी ले सकते हो Cafe Pedia डॉट इन, मैं तुरंत उसको अपलोड करवा दूंगा। देखो यार, सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि मार्क्स वाइज Weightage की हम लोग बात कर लेते हैं कि हमारे फिजिक्स में मार्क्स वाइज हर चैप्टर से कितने नंबर का आ रहा होगा। अगर हम लोग बात करें यूनिट 1, 2 एंड 3 कंबाइंड, तो इससे अराउंड आपके 26 और 18 periods. Now number of periods मैंने यहां पर इसलिए इंक्लूड किए कि आप इसको एज अ टारगेट यूज कर सकते हो। जैसे अगर आपको पता करना है कि करंट इलेक्ट्रिसिटी चैप्टर में मेरे को कितना समय देने की रिक्वायरमेंट है, तो आप देखो नंबर ऑफ पीरियड अगर 18 लिखे हुए हैं तो जस्ट do 18 into 2, यानी कि 36 आवर्स आपको इस चैप्टर को मैक्स टू मैक्स देने हैं।
जिसको आप अपने हिसाब से कैसे भी दे सकते हो। आप चाहे तो इसको 12-12 घंटे करके तीन दिन में पढ़ लो, या फिर आप इसको चाहो तो आराम से तीन तीन घंटे करके 12 दिन में भी पढ़ सकते हो। ये टोटली आपके पास कितना समय है उस पर डिपेंड करता है और आप उस हिसाब से इसको कैलकुलेट कर सकते हो। नाउ यहां पर मैं आपको बता दूं कि 16 मार्क्स का आपका पूरा का पूरा चैप्टर वन, टू और थ्री से कंबाइंड आ जाएगा, ठीक है, जिसमें कि ये चीज होता है कि जनरली इधर वाले पोर्शन से आपको अराउंड टेन मार्क्स आ जाते हैं और इससे कभी कभी छह मार्क्स। ये चीज जो है ये फ्लक्चुएटिंग होते हैं, इसलिए पूरे यूनिट का सोलह marks. Now moving charges and magnetism, magnetism and matter और आपका ई इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन और अल्टरनेटिंग करंट, चारों चैप्टर्स को मिला के आपका 17 मार्क्स का पेपर में आता है। और अगर उसके बाद बता दूं तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स, रे ऑप्टिक्स और वेव ऑप्टिक्स मिला के आपका 18 नंबर का आता है। Now these three chapters are the are consist the most number of weightage. लेकिन यहां पर सबसे बड़ा खेल क्या है कि ये जो चैप्टर्स है आपके dual nature of radiation, atoms, nuclei, semiconductor, ये काफी ईजीएस्ट चैप्टर होते हैं जिसमें आप लिटरली दो दो दिन में भी इन चैप्टर की पूरी मास्टरी कर सकते हो। और इन चारों चैप्टर्स को मिला के ही आपका 12 प्लस सेवन यानी कि 19 मार्क्स निकल जाता है, विच इज इक्विवेलेंट टू कि इधर से आप चार पांच नंबर ले भी आओ तो आप पास हो जाओगे just by these four chapters. तो ये आपका मार्क्स वाइज Weightage रहा। हाँ, ऑफ कोर्स ये बात है कि यहाँ पर आपका इलेक्ट्रिसिटी वाला पार्ट जो है वो 16 मार्क्स का है, आपका मैग्नेटिज्म वाला पार्ट 17 मार्क्स का, आपका ऑप्टिक्स वाला पार्ट 18 का, और बाकी जितने भी आपके मॉडर्न फिजिक्स है वो आपके 12 प्लस सात उन्नीस मार्क्स के आते हैं। नाउ अगर हम लोग बात कर ले हमारे चैप्टर में कौन कौन से टॉपिक्स आ रहे हैं, तो यहां पर मैंने वो सारे टॉपिक्स को इंक्लूड कर दिया है। मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि आप अपना ncert का बुक जो है यार वो बगल में निकाल के रख लो, और इनके अलावा आपको जो भी टॉपिक्स आपके ncert में दिख रहे हैं आप उसको कट आउट कर सकते हो। हालांकि मैं आपको बता देता हूं कि न्यू ncert ऑलरेडी आ चुकी है, जिसमें इन सभी के अलावा जो भी टॉपिक्स है उसको ऑलरेडी बुक से रिमूव कर दिया गया है। तो बेसिकली आपके पास न्यू ncert है तो आपको कुछ करने की जरूरत नहीं है, बट आपके पास अगर ओल्ड ncert है तो आप इन सारे के सारे टॉपिक्स को देखो और इन सभी टॉपिक्स को बस टिक मारो, और इनके अलावा अगर आपको जो भी टॉपिक्स आपके बुक्स में दिख रहे हैं आप उसको सीधा कट मार दो फॉर बोर्ड्स पर्सपेक्टिव। हाँ, अगर आप बोलोगे जेई और नीट के पर्सपेक्टिव से तो यस, जेई और नीट में वो सारे टॉपिक्स आ सकते हैं जो इसमें आपको अवेलेबल नहीं है। नाउ अगर मैं बात कर लूं इलेक्ट्रिक चार्ज एंड फील्ड की, तो ज्यादातर वो सारे टॉपिक्स इसमें इंक्लूडेड है और कुछ भी लगभग हटाया नहीं गया है, थोड़ा मोड़ा है। जैसे आप देख सकते हो इलेक्ट्रिक फील्ड वाला पूरा का पूरा पार्ट है, टॉर्क वाला पार्ट है, इलेक्ट्रिक फ्लक्स वाला आपका पूरा का पूरा पार्ट है, और इलेक्ट्रिक चार्जेस वाला जो अपना स्टार्टिंग का पार्ट है, कूलम्ब्स लॉ वगैरह, वो सारा इसमें अवेलेबल है। Electrostatic potential and capacitance chapter से आपका कंडक्टर इंसुलेटर वाला पूरा का पूरा पार्ट दिया गया है। उसके अलावा आपको मैं बता दूं कि वो जो नॉर्मल डेफिनेशंस थे स्टार्टिंग वाले वो सारे के सारे इसमें दिए गए हैं। करंट इलेक्ट्रिसिटी चैप्टर से आपका इलेक्ट्रिक करंट और इसमें लगभग सारी चीजें दी गई है, जिसमें किरचॉफ रूल और व्हीट स्टोन ब्रिज याद से पढ़ लेना, ये दोनों इंक्लूडेड है, ये दोनों हटाए नहीं गए हैं। इसके अलावा मैं आपको बता देता हूं नेक्स्ट कि आपका मैग्नेटिज्म वाले पार्ट से आपका मैग्नेटिक फील्ड का कंसेप्ट या फिर बायोट सावर्ट लॉ या फिर एम्पियर्स लॉ, ये सारा का सारा आपका यहां पर प्रेजेंट है। मैग्नेटिज्म एंड मैटर से आपका बार मैग्नेट वाला जितना भी चीज आपको पढ़ना था, और खास करके ये वाला magnetic properties of material, para dia ferro वाला, ये भी है इसमें अवेलेबल, इसको आप नहीं छोड़ना। मैग्नेटिज्म, मैग्नेटाइजेशन ऑफ मटेरियल भी है, ठीक है। तो ये सारे पार्ट्स इसमें है ऑलरेडी, इसको हटाया नहीं गया है। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन को आपको थोड़ा छोटा कर दिया गया है, जैसे हमने Faraday law, EMF and current, Lenz law, self and mutual induction, इतनी चीजें हैं, ठीक है। अल्टरनेटिंग करंट में आपका वो सारा चीजें लगभग मतलब आरएमएस, एलसीआर सब कुछ है इसमें, ठीक है, मतलब इसमें खास कुछ रिमूव नहीं किया गया। आप इन सभी को पॉज करो वीडियो को और इन सभी टॉपिक को टिक कर लो। जो टॉपिक्स आपके बुक्स में अवेलेबल नहीं है उसके बगल में क्रॉस कर देना और बी भी लिख देना ताकि आपको याद रहे कि ये बोर्ड्स पर्सपेक्टिव से नहीं है। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव सबसे आसान चैप्टर मेरे को लगता है। इस चैप्टर में आपकी वो सारी चीजें लगभग सब कुछ है यार, मतलब उतना कुछ हटाया नहीं गया, मतलब इसमें था ही क्या यार, पहली बात छोटे छोटे डेफिनेशन है पांच पांच लाइन के सबके और खत्म हो जाता है चैप्टर। रे ऑप्टिक्स में आपका सारा का सारा ये चीज है। ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट है, याद रखना, ये मत भूल जाना कि इसमें ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट नहीं है, ऑप्टिकल इंस्ट्रूमेंट है इसमें, ठीक है। इसके अलावा आपको रिफ्लेक्शन का पूरा का पूरा पार्ट इसमें है और रिफ्रैक्शन का भी पार्ट है थ्रू अ प्रिज्म वाला, ये सारा है आपका। लेंस मेकर फॉर्मूला भी है, ये सारी चीजें जो डेरिवेशन वाला पार्ट है ये सारा लगभग अवेलेबल है, जिससे इसके मेजर डेरिवेशन आते हैं रे ऑप्टिक्स के। Now wave optics में अगर हम लोग जाएंगे तो wave front and Huygens principle, reflection and refraction of plane, ये सारी चीज लगभग है। यंग डबल स्लिट एक्सपेरिमेंट है इसके, याद रखना। YDSE Young double slit experiment इस बार भी है और इससे एक गारंटेड क्वेश्चन तो जरूर आता है एग्जाम में। ये चीज तुम्हारे भैया की तरफ से एक गोल्डन टिप है, अपने दोस्तों से इस वीडियो को शेयर जरूर करना, उनके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। Now dual nature of radiation and matter में आ जाए तो इसमें आपको photo electric है, हर्ट्ज एंड लेनार्ड्स ऑब्जर्वेशन सब कुछ लगभग अवेलेबल है, ठीक है। डी ब्रोगली रिलेशन इसमें कुछ भी खास हटाया नहीं गया है। बट अगर हम लोग एटम्स, न्यूक्लियाई और सेमीकंडक्टर की बात करें तो इन सभी में भी आपका, ये तो वैसे भी बहुत छोटे चैप्टर्स थे, बट इसमें आप देख सकते हो कि आपका न्यूक्लियाई वाले चैप्टर में न्यूक्लियस, न्यूक्लियर फोर्स तक है, न्यूक्लियर फिजन, फ्यूजन सब पढ़ना है इसमें, तो ये चीज याद रखना, इसको छोड़ना मत। और सेमीकंडक्टर वाले आपके चैप्टर में energy band in conductor, semiconductor and insulator, ये सारी चीजें हैं, सेमीकंडक्टर डायोड भी है और ये सारी चीजें इसको यहां पर आपको पड़ी हुई है। नाउ अगर हम लोग बात कर ले स्पेशली फिजिक्स की, ठीक है, फिजिक्स की अगर हम लोग बात कर लेते हैं, फिजिक्स में जो हमारा 100% सिलेबस आता था पहले, वो अभी अराउंड अराउंड 80% के आसपास है, 20% हैज बीन रिमूव्ड, ठीक है, 20% रिमूव्ड है। अगर आपके पास ओल्डर ncert है तो मेक श्योर करना कि आप इन सारी चीजों को मार्क कर लो एक बार कि हाँ मेरा क्या क्या नहीं आ रहा है, क्योंकि यार एग्जाम के टाइम थोड़ी सी कंफ्यूजन जरूर हो जाती है, मतलब बच्चों में कि ये टॉपिक आ रहा है कि नहीं आ रहा है। That's why मैंने ये वीडियो को बना दिया है जिसमें कि मैंने सारे जो भी टॉपिक आ रहे हैं इससे बाहर कोई भी टॉपिक नहीं आएगा। आप पॉज करके एक बार इसको रीचेक करके अपनी ncert में जरूर टिक कर लो और अपना मार्क्स वाइज Weightage भी अपनी ncert में जरूर लगा लो, ठीक है। मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, जो कि होगी शायद Chemistry, मैथ्स, इन सभी की वीडियोस का लिंक आपको मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। तब तक के लिए अपना ख्याल रखना, बाय बाय, टेक केयर, पीस, जय हिंद, वंदे मातरम।